आज तक लोगों को नहीं मालूम की पूजन करने बेढ़ते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं पर सबसे पहला काम मंदिर में बिना पंडित के सबसे पहला काम कौन सा होता है तो सबसे पहला काम होता है भगवान को धन्यवाद देना कि आज भी आपने मुझे इस मंदिर में लिए लिए अगर 15 साथ में होगा तो पहले मंटर बोले गा स्वस्थी बाचन करेगा उसको अर्थाद व्हान के लिए प्रशन अवर Rub Pak Instituto कोई ब्रह्मन नहीं, आपको कोई स्तूती नहीं आती, आपको कोई मंत्र नहीं आता, आपको कोई साधना नहीं आती, आपको कोई तप नहीं आता, पर आप इतना तो कर सकते हो, कि भगवान के मंदर में जाकर उनको धन्यवाद दे सकते हो, कि तेरी कृपा है, जो मुझे चल क यहां तक बुला लिया दो कदम चलाया यहां तक बुलाया यह तेरी कृपा है और बड़ी क्रुपा करी जो डल्यावम्य भरके पूझन का समान कितने लोगों का फाइदा है कितने लोगों का फाइदा हिंदू धर्म में विष्णु पुराण में पद्म पुराण में लिखा है सोभाग्य बती नारी जब भरा हुआ पानी का लोटा लेकर कलस लेकर जाती है और उसको देखकर कोई व्यक्ति निकल कर चले जाता है तो जिस काम के लिए जाता है वो काम सफल हो जाता है मंदिर के लोटा, मंदिर के पानी, सिर पे पल्लू लेके हर हर महादेर, बस सिव जी के चड़ा रही, ओई इत्य प्रेम से जी जा रही, अब फिरी का पानी था तो यह लोटे में मन भी नहीं माले, अर करा, तो भगवान के सम्मुक में पहुचकर, अगर आप जल का पात्र भी लेकर जा रहे हो, भर्या हुआ लेकर जा रहे हो, तो कितनी प्रसंता किवा है, हिंदू धर्म की वीति है, जिस पात्र को हम जल चड़ाने लेकर जाते हैं, उस पात्र में भगवान के चरणों का जल लाते हैं, खाली पात्र नहीं गया, क्यलाते हैं, भगवान के चरणों का जल उस चरणों तक को लेकर आए घर में रखा सबने अपने नेनों में लगाया हिर्दय में लगाया चितवर्ती में लगाया खाली पात्र हम लेकर वापिस नहीं आ रहा है शिव मंदर में जब जब जाओ जल चड़ाने के लिए जाओ पात्र तुमने शंकर जी को पूरा पानी चड़ावी दिया तो शंकर के चरणार विंद का थोड़ा सा जल पात्र में डाल के भले दो गूंद लाओ इतना सा लाओ पर लाओ और उसको पूरे परिवार के नित्रों में जब लेकर आए हो चरणो तक तो लगाओ पर खाली पात्र नहीं लेकर राने में शान दीजिए जब आप पूरा जल समरपित कर देते हैं जल समर्पित भी पूरा करना है, भगवान को चड़ा रहे तो पूरा समर्पन होना चीए, पूरा समर्पन, इसलिए चंकर भगवान को अदूरा समर्पन नहीं, इसलिए श्रीफल भी पूर्ण चड़ता है, चंकर जी के मंदर में श्रीफल नहीं पूरता है, पूर्ण क्योंकि भगवान के चरण की रज जो हमारे घर में प्रवेश्च करेगी तो हमारा आत्म कल्यांतु सता ही हो जाएगा श्री करुणा कर देंगे पर कई लोगों की आदत रहती है और आपने भी गलती करी होगी गयोगे चणा कर भी आयोगे पूरा पानी बिंडेल कर आयोगे चणा भी दिए छोड़ भी आया पर लेकर नहीं आयोगे कई कई लोग कर जाते हैं ऑपी बात में कहते हैं हम तो इतने साल से पूजन कर रहा है भगवान अमारी सुनी ने रिया तो बगवान के में तो तयार बेठा पर तु नवा-वा के चली जा लेकर लेकर जा बगवान पूझन करते हुआ कि मेरे पास में आकर तो यह लेकर जाइंब औरvärm संपदा सुथा नैंच等 bench फिर जञता करने पूझन करते इतल है टेका ऐनको अफ़न क्वेड़ते कर आगा गाएंछाली ले कर हाजाते भहगवान को इतनाά बुरा मेरे दरवाजे से खाली जाए, मुझे कितना बुरा लगेगा, जो आए, वो भर कर जाए, भले दो बूंद लेकर आओ पर उसमें चलूंदा थोड़ा सा लेकर अवश्य, उसी तरह जल चड़ाने के बाद हम जब लेकर आते हैं, पात्तर के अंदर, ये उसमें उसकी बरकत है, गर्ग सहिता में दूसरी चीज कहिए, उसको भी समय लिए, गर्ग सहिता में कहा गया, जब आप घर से जल लेकर जाते हो भरकर, तो ये सरश्टी की जितनी नदियां हैं, प्रत्वी पर जितनी नदियां बिद्धिमान हैं, जितने तलाब, जितने सरोबर, जितने कुंड, जितने भी राजमान हैं उन सारे तीर्थों का जल जब आप घर से लेकर निकलते हो तो तीर्थ का संपूर्ण जल आपके कलस में आ जाता है और जब आप उस जल को शिव पर समर्पित कर देती हो और दो बून चरणादक लेकर जब जाती हो तो शिव महापुरान गर्ग सहीता पदम कुरान करती है वो जल साधरण नहीं देता वो गंगा जल बनकर तुमारे घर को पवित्र करने के लिए अहुच जाता है वो पवित्र गंगा जल बनकर उसको लेकर प्रविश्च करता हम बार बार कहेंगे भगवान के मंदिर जब भी बिजाओना चेहरे पर प्रसंता नहीं और एसी पोछ गए ना तो वो स्रिष्टता नहीं माने के लिए सती महिं आ जलकर बहसम क्यों हुई था पर जितना क्रोध आया उससे जादा क्रोध सती माता को अपनी बेहनों पर आया कि मेरी इतनी बहन यह 60 की 60 बहन मेरे सामने खड़ी रही और मे आई तो प्रेम से म पोचे और जाते से ही आप उस पोचे और कहा जी जी रादे रादे जैसी कृष्णा आर महादे श्रीश्री नमस्त अभ्यों व्हूम नमस्शिवाय आपने बोला उसके चेरे पर प्रसंदा निया तो यसे घर में जाने से प्राइदा एक और आप किसी यह जा रहा है तो आपक जुर्गों के पास जब जाए तो तुमारे चेहरे पर प्रसंता होना चाहिए भगवान को भी लगे दुख भले है इसको पर चेहरे पर प्रसंता है इसको अब दुख नहीं देना क्योंकि इतना मुस्कुराक्तर ये मेरे मंदर में आती है